अस्सलाम वालेकुम जी, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यूनिक सा breakfast recipe. इसका नाम है अंडा ब्रेड। आज इसमें हमने ना East इस्तेमाल किया है, ना ऐसी कोई चीज़ इस्तेमाल की है जो आपको बाहर से लाने की ज़रूरत पड़ेगी। जो हमारे पास में घर में अवेलेबल है, हमने उसी से ये अंडा ब्रेड बनाकर रेडी किया है। आप इसे मिनी पराठे भी कह सकते हैं और ये जो मिनी पराठे हैं ये घर में सभी को पसंद आएंगे। आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको इस अंडा ब्रेड की recipe पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। साइड में बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। आप वीडियो पूरा watch कीजिए। हमने आप इस वीडियो में इस recipe की हर टिप्स और ट्रिक्स के साथ में आपको ये वीडियो देंगे। तो चलिए फिर हम अपने किचन की तरफ चलते हैं और आपको बताते हैं कि हमें अंडा ब्रेड के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। तो सबसे पहले हम एक बाउल लेंगे और बाउल में 250 ग्राम यहाँ पर हम मैदा लेंगे। अगर आप ग्राम पर ना जाए तो हम कप से यहाँ पर दो कप हमने यहाँ पर मैदा लिया है। और फिर हम 50 ग्राम सूजी लेंगे यानी रवा लेंगे। अब रवा हम इसलिए लेंगे ताकि ये जो ब्रेड है बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बने। अब इसमें हम नमक डालेंगे। नमक का वही हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हमने हाफ टी स्पून नमक इस्तेमाल किया। अब इसमें हम वन टेबल स्पून ऑयल लेंगे। आप ऑयल के अलावा देसी घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं और डालडा घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको जो पसंद हो और आपके पास में जो अवेलेबल हो आप वो इस्तेमाल कर सकते हैं। और इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। हमने आपको पहले ही कहा था कि जो हमारे पास में घर में अवेलेबल है उसी से आज हम आपको breakfast ये आसान सा किस तरीके से बनाते हैं वो आज हम बताएंगे आपको। अब इन सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे ताकि मैदे के अंदर जो ये ऑयल है अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। अब मिक्स करेंगे और फिर इसमें हम थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और पानी डालने के बाद में इसे अच्छी तरीके से हम नीट कर लेंगे। हमें पाँच से सात मिनट लगेंगे नीट करने के लिए, क्योंकि हम कभी भी ब्रेड जब भी बनाते हैं तो ब्रेड बनाने के लिए हमें मैदे को बहुत अच्छी तरीके से मसलना पड़ता है। और हमने बहुत बार आपको ब्रेड की recipe दी है तो हमने आपको बताया भी है कि मैदे को किस तरीके से मसला जाता है। तो हमने यहाँ पर अच्छे तरीके से मैदे को गूंद लिया और एक डो बनाकर रख दिया और इसे झाँक कर हम आधे घंटे के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे ताकि जो मैदा है अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए। अब जब तक कि इन ब्रेड के अंदर की हम फीलिंग बनाएंगे, फीलिंग बनाने के लिए फिर से हम एक बाउल लेंगे और उसमें चार अंडे लेंगे और अंडों को तोड़ लेंगे। तोड़ने के बाद में इसमें हम हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे और इसमें वन टीस्पून हम धनिया पाउडर डालेंगे और इसमें हम नमक डालेंगे। नमक का वही हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक यूज़ कर सकते हैं। और फिर इसमें हाफ टी स्पून हम ज़ीरा डालेंगे और यहाँ पर हम लाल मिर्च पाउडर यूज़ नहीं करेंगे। अगर आपको लाल मिर्च पाउडर यूज़ करना है तो आप यूज़ कर भी सकते हैं, लेकिन हमें इसमें हरी मिर्च यूज़ करना है, इसलिए हमने लाल मिर्च पाउडर यूज़ नहीं किया। अब हम जो अंडे का हमने मिक्स बना कर रखा है, बैटर बना के रखा है, उसे भी हम साइड में रखेंगे और सारे वेजिटेबल काटेंगे। अब वेजिटेबल में आपको जो भी पसंद हो आप यूज़ कर सकते हैं। हमने यहाँ पर जो हरी प्याज होती है वो दो से तीन हरी मिर्च, हरी प्याज यूज़ करेंगे, तीन हरी मिर्च यूज़ करेंगे। और अब हमने जो अंडे का बैटर बनाकर रखा है ना, उसमें हाफ़ टी स्पून हम लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे और इसे भी अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और फिर रख देंगे, क्योंकि हम लहसुन अदरक का पेस्ट डालना भूल गए थे और बताना भी भूल गए थे, तो हमने डबल से वो जो बाउल था वो लिया और उसमें लहसुन अदरक यूज़ कर लिया। अब इन सारी वेजिटेबल को हम चॉप कर लेंगे। अब यहाँ पर हमने सोए की भाजी ली है, हमें सोए की भाजी पसंद है। आप इसके अलावा समार भी यूज़ कर सकते हैं, इसके अलावा मेथी की भाजी यूज़ कर सकते हैं, पालक की भाजी यूज़ कर सकते हैं, आपको जो पसंद हो आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हमने तीन हरी मिर्च को एकदम बारीक चॉप किया और हरी प्याज को भी एकदम बारीक चॉप किया। और सोए की भाजी तो हमारी पहले ही चॉप की हुई थी। और हम अगर आपके पास में हरी प्याज भी अवेलेबल ना हो तो आप सादी प्याज भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम यहाँ इसकी फीलिंग बनाएंगे ब्रेड के अंदर की। अब यहाँ पर हम गैस ऑन करेंगे, गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे और कढ़ाई में वन टेबलस्पून यहाँ पर हम ऑयल लेंगे। और ऑयल लेने के बाद में जो हमने अंडे का बैटर बना के रखा है ना, वो थोड़ा सा डालेंगे कि ऑयल गर्म हुआ या नहीं, क्योंकि ऑयल को गर्म करना हमें पहले गर्म करना बहुत ज़रूरी है, वरना ये अंडे का जो क्रम बनाएंगे ना वो अच्छा नहीं बनेगा। इसलिए यहाँ पर हमने ऑयल गर्म हुआ या नहीं हुआ थोड़ा सा डाल कर देखा। अब ऑयल अच्छे तरीके से गर्म हो गया था तो हमने यहाँ पर जो फेंटे हुए अंडे थे ना हम सारे डाल देंगे और अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। हम जितनी अच्छी तरीके से मिक्स कर, करना हमें आता है, यानी जहाँ तक के पॉसिबल है वहाँ तक के मिक्स करेंगे, क्योंकि इसे हमें एकदम बारीक क्रम बनाना है। अगर इसमें होता है तो ठीक है, वरना फिर हम नहीं तो हम मिक्सर में पीसेंगे, क्योंकि हम इसके ब्रेड जब बनाएंगे या छोटे से पराठे छोटे पराठे बनाएंगे ना तो वो फूटने का डर होता है। इसलिए हमें इसे बहुत अच्छी तरीके से क्रमलिंग करना यानी चूरा करना है। आप कोई दूसरा चम्मच भी ले सकते हैं और उसके हिसाब से भी कर सकते हैं, क्योंकि हमने सिलिकॉन का जो स्पैचुला लिया था तो उससे बरोबर नहीं हो रहा था ये क्रमलिंग, तो हमने ना इस तरीके का एक चम्मच लेंगे और अच्छी तरीके से इस अंडे को बारीक करेंगे, एकदम चूरा करेंगे। जितना चूरा हो सकता हाथ से उतना चूरा हम करेंगे। और फिर हमने जो भी वेजिटेबल काट कर रखे हैं ना वो वेजिटेबल इसमें हम अब डालेंगे और डालने के बाद में हम फिर चार से पाँच मिनट तक पकाएंगे ताकि जो वेजिटेबल है उसके अंदर जितना भी मॉइस्चर है वो अच्छे से पक जाए। अभी हम ये वेजिटेबल डाल देंगे। डालने के बाद भी हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे और इस टाइम पे हम नमक भी चेक कर लेंगे कि इसमें नमक कम ज़्यादा है क्या। और आपको स्पाइसेस और कोई और भी पसंद है तो आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। हमें इसी तरीके से पसंद है तो हमने इस तरीके से यूज़ किया। अब हम यहाँ पर गैस ऑन का गैस ऑफ कर देंगे और साइड में जो हमने फीलिंग बना के रखी है ना इन ब्रेड की, तो वो साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। अब यहाँ पर जो हमारा डो था ब्रेड का, वो अच्छे तरीके से सेट हो चुका था। अब इस तरीके की हम छोटी छोटी उसकी लोए बनाएंगे। हमें जिस शेप का चाहिए, छोटा चाहिए, बड़ा चाहिए ब्रेड, उस हिसाब से हम इसकी लोइयाँ बनाएंगे। हमने यहाँ पर लगभग इतने डो में तेरह से चौदह इसकी लोये बना के रेडी की है। अब इस तरीके से हम एक छोटी सी पूरी बनाएँगे और जो बेलन है उसे हमने पहले ऑयल लगा लिया था। अब हम आपको बताएँगे कि हमने जो जो इसके अंदर की जो फीलिंग है वो क्रमलिंग करके रखी है तो थोड़ी मोटी है ये हमने ये जो फीलिंग करे तो ये थोड़ी मोटी है। तो अगर हम मोटी फीलिंग यूज़ करेंगे, यानी थोड़ी मोटी मोटी फीलिंग इसमें यूज़ करेंगे तो ये पराठा फूट जाता है। तो हमें इसे एकदम बारीक पीसने की ज़रूरत है। तो इसलिए हम आपको एक बताएँगे कि पराठा फूटता है। हम कितनी भी कोशिश करेंगे और हम इसे बारीक दरदरा पीसेंगे नहीं ना तो ये पराठा फूटना ही है। तो ये पराठा जो हम फर्स्ट बता रहे हैं आपको तो मोटी वाली फीलिंग का बता रहे हैं तो ये पराठा देखिए, यहाँ पर बहुत ही टूट चुका था, नीचे से भी टूट चुका था और ऊपर से भी टूट चुका था। अब हम क्या करेंगे, हमारे पास तो फूड प्रोसेसर है तो हम फूड प्रोसेसर में इसे दरदरा पीस लेंगे। अगर आपके पास में चॉपर है, जो अभी चॉपर मिल रहे हैं ना, हर किसी के पास में अवेलेबल होते हैं, इस तरीके का चॉपर हो तो आप चॉपर में भी इसे ग्राइंड कर सकते हो। और आपके पास में चॉपर भी नहीं है तो फिर मिक्सर में हम इसे दरदरा ग्राइंड कर सकते हैं। हमने इस तरीके से फूड प्रोसेसर में इसे ग्राइंड कर लिया है। देखिए यहाँ पर हमने जो एकदम बारीक पेस्ट भी नहीं बनाया और एकदम ज़्यादा मोटा भी नहीं रखा, हमने यहाँ पे दरदरा कर लिया। हम फिर से इसी तरीके से एक पेड़ा लेंगे और एक पूरी बनाएँगे और उसके अंदर ये फीलिंग भरेंगे। हमने जो नाश्ते वाली चम्मच आती है ना, उस चम्मच से दो दो चम्मच भरकर इसमें फीलिंग भरी है। आप इसे कम भी कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं। इससे ज़्यादा करेंगे तो फूटने का डर होता है और इससे कम करेंगे तो उसमें बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट नहीं आएगा, क्योंकि हमने इसमें ज़्यादा स्पाइसेस यूज़ नहीं किए ना, तो इसलिए हम यहाँ पर इस तरीके से छोटे छोटे ब्रेड बनाएँगे या आप कह लो छोटे छोटे पराठे बनाएँगे। इस तरीके से बना लेंगे और साइड में रख देंगे। एक एक से बना बना कर हम साइड में रखेंगे। दो तीन हम बनाएँगे और फिर हम एक साइड में गैस ऑन करके रखेंगे और उस पर एक फ्राइंग पैन रखेंगे। हमें तवा नहीं रखना, फ्राइंग पैन रखना है। जो नॉन स्टिक का होता है ना, वो वाला फ्राइंग पैन हमने रख दिया था और हमने उसे गर्म होने के लिए रख दिया ताकि हम दो तीन पराठे बना लें तो आपको इसे फ्राई करके बता दें। हम बनाते रहेंगे और फ्राई करते रहेंगे। अब देखिएगा जो हमने पहला जो पराठा बनाया था ना, तो जो दरदरा थोड़ा मोटा मोटा था, दरदरा नहीं था, तो वो पराठा कितना फूट चुका था, इसलिए हमें इसे थोड़ा पीसना बहुत ज़रूरी है। चाहे आपके पास में जो भी हो, फूड प्रोसेसर हो, चाहे आपके पास में मिक्सर हो, चाहे आपके पास में चॉपर हो, आप किसी से भी इसे दरदरा पीस सकते हैं। अब यहाँ पर पहले ही हमने जो फ्राइंग पैन थी वो गर्म करके रखी थी, इसमें हम ऑयल डालेंगे। इस टाइम पे हम ऑयल भी डाल सकते हैं, घी भी डाल सकते हैं, आपके पास में जो अवेलेबल है आप डाल सकते हैं। और फ्राइंग पैन अच्छे से गर्म होने देंगे और फिर तीन तीन ब्रेड हम एक साथ में ही फ्राई करेंगे, क्योंकि बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है। और ये जो फ्राइंग पैन है इसमें स्पेस भी रहता है, क्योंकि हमने ये छोटे वाले ब्रेड बनाए हैं ना, यानी जो मिनी पराठे होते हैं वो बनाए हैं, तो तीन तीन चार चार ये हो सकते हैं। लेकिन अगर हम चार डालेंगे ना तो थोड़ा ये ब्रेड को पलटने में हमें परेशानी होंगी तो इसलिए हम तीन तीन डालते जाएंगे, उसमें फ्राई करते जाएंगे। अब इसमें जो ऑयल है, घी है, आप आपके मन मुताबिक यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको थोड़ा हेल्थ कॉन्शियस कम पसंद है तो आप कम भी यूज़ कर सकते हो, और आपको अगर ज़्यादा क्रिस्पी और हेल्थ कॉन्शियस इतने नहीं हैं आप तो आप थोड़ा ज़्यादा भी यूज़ कर सकते हैं। हमने यहाँ पर थोड़ा ज़्यादा यूज़ किया है क्योंकि ये चाय के साथ में बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगते हैं, और ऑयल और घी ज़्यादा यूज़ करें ना तो ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। और देखिएगा इसे कितने अच्छे फूल भी रहे, बहुत अच्छी तरीके से बनते भी हैं और बहुत अच्छी तरीके से फूलते। सिर्फ 10 मिनट का काम होता है। सिर्फ इसका जो डो है ये हमने अगर पहले बना के रख दिया ना तो 10 से 15 मिनट में जो ये ब्रेड है बनकर रेडी होते हैं। और यकीन मानिए इतने टेस्टी बनते हैं कि आप इसे एक बार बनाएंगे तो आप इसे बार बार बनाएंगे। और इसकी फीलिंग का तो कोई टेंशन ही नहीं है, हमारे घर में हर चीज़ अवेलेबल रहती है। हमने आपको ऑप्शन भी बताया कि अगर आपके पास में सोया भाजी ना हो तो आप समार के साथ में भी कर सकते हैं, पालक की भाजी के साथ में भी कर सकते हैं, बना सकते हैं इसकी फीलिंग, मेथी की भाजी के साथ में, जो आपको पसंद हो आप इसकी फीलिंग उसके साथ में बना सकते हैं। तो देखिए गाइस, यहाँ पर जो मिनी पराठे है या आप इसे ब्रेड कहो या पराठे कहो, वो रेडी है, हम इसे निकाल लेंगे। और इसी तरीके से हम सारे पराठे बनाकर रेडी कर लेंगे। लेकिन हम वहाँ पर खड़े रह के ही हमें पकाना है क्योंकि है ना ये जलने का थोड़ा डर होता है। देखिए गाइस, हमने दूसरी बार भी पराठा बनाया तो कितना अच्छा फूल कर रेडी हुआ है। तो यहाँ पर हमने सारे पराठे बनाकर रेडी कर लिया और एक प्लेट में निकाल लिया। अब हम इसे सर्विंग डिश में निकालेंगे। आप इसके इमली की चटनी के साथ में यूज़ कर सकते हैं, टमाटर की चटनी के साथ में यूज़ कर सकते हैं, और चाय के साथ में तो बहुत ही लाजवाब टेस्ट आता है इसका। I hope guys आपको ये ब्रेड की recipe पसंद आई हो। अगर आपको ये ब्रेड की recipe पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। साइड में बेल बटन आता है उसको ऑल पर क्लिक कर देना ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। अल्लाह हाफिज़।